हाई फ्रेंड्स आज के वीडियो में सिखेंगे कि हम ABB drive की wiring और programming कैसे करते हैं हमारे पास अगर एक potentiometer है अगर हमें potentiometer से ट्राइब की frequency increase और decrease करना एक selector switch start stop के लिए और एक selector switch reverse forward के लिए हम इसकी wiring कैसे करेंगे और इसके लिए हमें क्या program करना होगा second है मारे पास mode अगर ह हमारे पास कि में कि स्ट्राइब की ड्राइब को इसकी यह Honey और हमारे पास एक और ऑप्स करेंगे अगर हम स्ट्राइब को एक अगर स्टार्ज से व्च करेंगे has a हम ड्राइब को reverse में start और stop करेंगे हमाँ पास एक और mode है अगर drive को एक selector switch से start stop करना second selector switch से drive की direction change करना push button के तुरू हम drive की frequency कम जादा कैसे करेंगे और इसकी wiring कैसे करना है तो यह सीखने के लिए video को अंतक के देखते रहे हैं हमाँ पास यह first mode है जिसमें हम एक potentiometer से drive की speed कम जादा करेंगे और एक selector **** जिसे हम drive को start stop करेंगे और second selector switch है जिससे drive की direction change करेंगे तो सबसे पहले हम potentiometer की wiring करना सीखेंगे Buenos हमें यह ज्में है ज्में यह判रन ज्म ईर्ट शॉर्ट its कि granting भार सब्राइं न्मितुछ हुदविपवर्ट सकते हैं निर्लिटे हैं टीण चर्फ्त बेंोज्च चेक पर चयोदॉkum सब्सक्राइब करना है इस तरह से हमने पोटेंसियो मेटर को ड्राइब से कनेक कर दिया है इसके बाद हमने यहां पे डिश्टल इंपुट की वैरिंग कैसे की है हमने जो ड्राइब का यह ज्यारा हुँ बारा नमर का ट्राइब का ऑफ़े ऑन नमर टैमनेल है इसको हमने आपस जो परिट्व ड्राइब का इसको हमने आपस च्रॉट कर दिया है और जो पॉजटीव बोल्ट है आगज पॉज़टी 16 स्झी Subscribe निकिक इससे हम ड्राइब को start भी करेंगे और stop भी करेंगे जब सेलेक्टर स्विच अन रहेगे तो drive स्टार्ट रहेगे सेलेक्टर स्विच को जैसी ओफ करेंगे तो drive स्टॉप हो जोएगी यह वन वे सलेक्टर स्विच है और इससे जो आउटपुट निकला स्टॉप करेंगे उसको हमने डिश्टर इंपूट ड्राइब के डिश्टर इंपूट वन से कनेक्ट कर दिया है और जो सेकंड्स तॉट्स यह भी वन वे सलेक्टर स्विच है जैसी हम इसको फॉर्वर्वर्वे अन रखेंगे अगर यह सलेक्टर स्विच अन रहेगा तो drive र तरह से हमने मोड़ की वाइरिंग की है अब हमाइपास इसके मोट था इसकी बारिंग करना सिखते हैं यह कंगरेंग कि वाइरिंग की टी उसी तरह से अब मोड में भी पोटेंटियो मेंटर की वैरिंग की है इसके बाद हम डिश्टाल इंपूट की वैरिंग करना सीखते हैं हमने यहां पे जो 24 बोलता टैन नमर्ट से निकल रहा है उसको हमने स्टार्ट बटन स्टॉप बटन और सलेक्टर स्विच के फर्स्ट पॉइंट पर हमने क करने कि है कि उसको हमने इंपूट नबर 3 से करने कि आपस में यह हो महते हैं हमारो सेकंड मोड में पहले की तरह ही त्ले से गोडियों से यहां पे बहुती है दिज्डेयल इंपुड में स्ट्राइव करने के लिए एक सafeलेक्टर सुच लिए है और एक क्रिवर्ष बद्शुच लिया है जब करेंगे तो ट्राइव फ़ॉर्वट और ऐसे अंप करेंगे तो ड्राइब रिवर्स में होगी और इसको आफ करेंगे तो ड्राइब स्टॉप हो जाएगी फस्ट अलेक्टर स्विच का आउट्पूट हमने डिजिटल इन्पूट फस्ट से कनेक किया है उसके बाद हमारा फॉर्थ मोड आता है इस मोड में हम पोटेंसियोमेटर को यूज नहीं करेंगे क्योंकि हमें स्पीट पूस बटन से इंक्रीज और डिक्रीज करना है तो इसमें हमने एक सेलेक्टर स्विच लिया है इस वाले से рекटर से drive को स्टाट भी करेंगे स्टॉप भी करेंगे और सब्सेकर सुब्ट से जिस्से ड्राइब की स्पीड को इंक्रीस करेंगे उसको राउन्वाल पुस बटन को हमने इन्पुट नमबर फॉर से कनेक्च किया है यह हो गए हमारी वारिंग अब हमें ड्राइब में इसकी प्रोग्रामिंग कैसे करनी हैं यह हमारे पास एबीव ड्राइब का यूजर मैनुवल ACS 550 कि सबसे पहले हम पेज नमर 77 वे जाते हैं यह हमारे पास पेज ट्रेजिव बसका सब्सक्रामेटर करने के लिभाटर है यह हमें और सबसे पहले हमें और सबसे पहले है तो सबसे पहले हम इसका माईक्रोस का प्रामिटर है 9902 इसमें हमें माईक्रोस मिल जाएंगे सबसे पहले आता है माईक्रोस एक बीबी स्टेंडर्ड माईक्रो अगर हम 9902 में वन सेलेक्ट करते हैं यह हमारा और एक स्टार्ट स्टॉप के लिए सेलेक्टर स्विच लिया था अगर हमें इस मोड की प्रोग्राइंग करनी है तो हमें पैरमेटर 9902 में वन सेलेक्ट करना होगा इसमें एनलोग इनपूट फर्स्ट पोटेंशियो मेटरी से ड्राइब की स्पीड कम जादा होगी और यहां पर दिया हो डिजिटर इनपूट फर्स्ट स्ट इस्ट और डिजिटर इनपूट नमबर सेकेंड से ड्राइब का ड्राइक्शन चेंज होगा अगर हम 9902 में वहन सेलेक्ष अगर हम 9902 में टू सलेक्ट करते हैं तो हमारे थ्री वाय माइक्ष्ट हो जाएगा इसमें हम एनलोग इनपूट से प्रोटेंशियो मिटर के थरू राइब की स्पीड कम जादा कर सकते हैं और पुस्ट बट्न के थरू ड्राइब को स्टार्ट स्टोप कर सकते है और forward reverse selector switch के through drive की direction change कर सकते हैं यह हमारा second mode था हमने यहाँ पे start stop push button लिया था और direction के लिए selector switch लिया था अगर हमें इस mode में drive को on करना है तो हमें parameter 9902 में 2 करना होगा तो हमारा यह mode select हो जाएगा हमें बाकी और कोई parameter set करने की जड़त नहीं पड़ेगी हमारा third mode है अगर हमें first selector switch से drive को forward second selector switch से drive को reverse करना है और potential meter से drive की speed को कम जादा करना है तो हमें 9902 में हमें क्या set करना होगा third mode यह है alternate micros अगर हम 9902 में 3 select कर देते हैं अगर हम 9902 में 3 select कर देते हैं तो हमारा alternate net micros select हो जाएगा इसमें हम potential meter के तुरू drive की speed कम जादा और एक selector switch से drive को forward और second selector switch दे drive को reverse कर सकते हैं अगर इस condition में drive अगर दोनों selector switch अगर इस condition में forward का भी selector switch और reverse का भी on रहेगा तो drive हमारी रन नहीं होगी यहां पर condition लिखा हुआ है यह हमारा हो गया third mode हमारे पास fourth mode आता है अगर हमें drive को एक selector switch से start stop second selector switch से drive को forward reverse और push button के तुरू हमने drive की speed कम जादा करना है तो हमें 9902 में क्या select करना होगा यह आता है motor potentiometer mode अगर हम 9902 में four select कर देते हैं 9902 में four select कर देते हैं fourth mode select हो जाएगा जिसमें हम हमने यहां पर analog input नहीं लिए potentiometer हमने एक start stop के लिए selector switch लिया है second selector switch हम drive की direction change करेंगे और एक reference लिया है आप input number 3 से connect किया push button जिस्ते drive की speed increase होगी second push button जिसको हमने di input 4 से connect किया है इससे speed down होगी इस तरह से हमने drive को एक selector switch से start stop कर लिया second selector switch ते drive की direction change कर लिए और push button के दुरू हमने drive की frequency increase or decrease कर लिए यह हो गए हमारे drive के चारो मोड और इसकी वारिंग और programming इसके सिवा हमें माइक अगर हमें यह configuration है अगर configuration हमारा match कर रहा है तो हमें drive में इसकी सिवा और कोई parameter change करने की जड़त नहीं होती है हमारे पास और micros दिये हुए हैं इसके बाद आता है hand और auto micro हमें अगर hand और auto में चलाना है तो 9902 में 5 select कर देंगे तो hand और auto mode select हो जाएगा और इसके recording हमें drive में वैरिंग करने होगी उसके बाद है PFC, micros, pump और fan application तो हमें 9902 में 7 select करना होगा तो PFC control mode on होजाएगा और हमें इसके recording इसकी वैरिंग करनी होगी उसके बाद आता है torque control mode, torque control mode में हमें 9902 में 8 select करना पड़ेगा तो हमारे drive टॉर्क control mode में on होजाएगा इसके लिए हमें इसके recording हमें इसकी ड्राइब की वैरिंग करनी पड़ेगी इस तरह से हम ABB drive में default micros का यूज करके हम drive को application के recording रन कर सकते हैं अगर आपको इस वीडियो पसंदा है तो like करें, share करें और comment करना ना बोले कि आपको इस वीडियो कैसा लगा